नमश्कार हेल्दी कीचेन नमाजी में आप सभी का स्वागत है आज में आप लोगों के सामने लेकर आई हूँ रेश्टराल स्टाइल मेथी मटर मलाई की रेसेपी तो चलिए देखते हैं मेथी मटर मलाई रेसेपी बनाने के लिए किंकिन चीजों क्यों और सकता पड़ेगी तो यहाँ पे मैंने लगबख धाई कप मेथी लिया था इसके पत्ते मैंने निकाल कर इसको तीन चार बार दूपते वे पानी में निकाल कर दो के ले लिया अच्छे से पानी निथाड़कर काट के बारिक बारिक ले लिया इसके पत्तों को डेड़ कप मटर है यह मैंने फ् प्याच रफली चॉप किया हुआ एक से ठेढ़ी इंच अद्रकाट कुड़ा रफली चॉप किया हुआ ही दस से बारा काजू है और सुख्य खड़े मसालों में है दो तेज पत्ता दो छोटी लाइची एक बड़ी लाइची चार से पांच लॉंग आप खड़े मसाले और भी इसमें दालचीनी जो भी आपके पास अवलेफल आड़ कर सकते इसे सभी का फ्लेवर बहुत ही बढ़ जाता है तो और घरम मसालों में मैंने लिया है हल्दी पाउडर जीरा धनिया पाउडर लाल मिट्स पाउडर गरम मसाला पेस्ट के अकॉर्डिंग नमक यूज करेंगे यहां पर थोड़ी सी बारिक कटी हरी धनिया है यहां यूज कर सकते या स्किप भी कर सकते अगर आपको पसंदना ओओ तो स्किप कर दे और यहां पर एक कप दूद की मलाई है मैंने दूद की मलाई उसकिया अब चाहे तो अमुल फ्रेश क्रेम मार्केट वाली यूज कर सक अब ने हों जाए कि हमारे ग्रेवी में जल्दी से पक चाहे जाता समय ना लगाँ अब वाले तो गैस उन कर टें गैस पे हम एक शेडा देंगे तयार इसमें थोड़ा सा उबालाने देंगे ज्यादा में जुदा हमीज को नहीं है थोड़ा सा पानी थोड़ा सा हलका सा सबसे पहले मेथी को पका लेंगे तो एक कड़ाई पे तपर चढ़ा देते हैं जर्त पे इसमें हमले लगात तो यहां पर हमारा तेल अच्छे से गरभ हो चुका है अब इसमें ढाल देते हैं तो इसे चला कर लेना है ताकि यह अलका ज़ाब हो लिए लेकिन पकने के अबाद इसे पका लेंगे तो इसे जल्दी से पकाने के लिए हम इसमें थोड़ा सा लड़ेंगे ताकि जल्दी से गल जाया पर एक पिंच के आसपत यह प्लाव शॉल्दी तक मीथि है जो बल के तैयार हो जाएगा तो पके के झालके कर देती हो थे यहां प्ली चेक रहे रहे है मंतल व्यूद की हो बनने लगा है तो इसे दो से तीन मिनिट तक हम ऐसे स्लो फ्लेम पे कर लेंगे फिर इसके में गैस बंद करके इसको ठके रख देंगे तो यह मटल में बॉइल आ चुका है हम गैस सॉफ करके इसको कवर कर देता है ताकि अच्छी से जब तक मारा सब्जी रेडियोगा तब तक यह सॉफ्ट हो जाएगा तो इसे को कर दो देते और इसे चोड़ दो साइड में टेक अकम आप डे कर देते हैं सब्सकर देखें न तो अब देख रहें मारा मेती भी किसना रेडिश हो चुका टो इसका पानी थोड़ा सा में जिए कर लेना है मैं कॉ ज़ा लेना है ऊ-मेडू तो दो से तो मेथी कुमे नेक बरतन में निकाल दिया आप सेम कड़ाई में मैं आपी कर लोंगे तो हमारी कड़ाई अल्रेडी गरम है तो इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा तेल पहले तेल अच्छे से गरम हो जाए तुमें ले tapas, लेज लेट, प्याज, लेसंन, अधर्स, गरम से गरम हो चुकत है ज़िसमें हम डाल देंगे प्याज, लेशन, अधर्स, अधर्स, खष्ण, खब्रम pó frustrated, फ्राइब का मैं तक स्टाना है हदा लिया है तो आज रहलें कि प्रों किने सेमाटर साथ काटकर त्यार कर लिए निए रहते तक त्यार कर लिया है लोकी हो चुपा इसमें इसमें टमाटर टालेंगे आप मेरता है इतला की सीसरा वी तो जाला है सब्सक्राइप घंखलें यल्जार बेरा देख्ड है निसी ब्सप्रेंट धोन सभड और पर धमाटर plano कर्षोच आँ तो यहां पर मारा मसाल ग्रेवी के लिए मसाला तयार हो चुका है मेथि हमारी पकड़ तयार हो चुकी है यहां पर मैंने मटर भी वाल के रखे से आप तेख रहे हैं तो यह जब तक सब्ची तयार होगी हमारा मटर रिदम अच्छे से शॉप्ट हो जाएगा तो ज्यादा समय सब्ची बनानी है तो यहां पर हमारा टॉमा प्याज लेशन अध्रक सब्चनदा होचुक है तो यहां पर मैं एक च्छोटा मीसी जार लिया है को डाल लेती हो तो यह पर मैंने काजु भी लेकर थेको अच्छ पेस्ट बना कर तयार करके फिर मैं आपको बताती हूं तो यहां पर मैंने टामाटर लेसन पर आज सब का पेस्ट बनाकर तयार कर लिया है अब हम चलते हैं सर्जी बनानी की तरफ तो गैस पर हमने कड़ाई चाला दिया है गैस अब लगभग एक बड़ा चमच मैंने तेल लिया है तेल को अच्छे से हीट होने देना है सर्जों का अच्छे से पहले गरम कर देंगे हम तो यहां पर हमारा तेल अच्छे से गरम हो चुका है अब इसमें डाल देंगे एक चमच जीरा और यह मैंने सुच्के मसाली ख़ए लाले से और देख सकता है लॉंग को थोड़ा सा ऐसे तोड़ के डाले दाल ची नहीं है बड़ी वाल अचास भूड़ी लाइची यह जो टोड़ कर डाले इसको चील कर ताकि इसके दाने अंदर तक चाहे दो हरी लाइची और चाहर लॉंग इसको डाल कर हमें एक सेकिंट एड़े भून लेना है अब इसके साथ अधमें डाल देंगे एक पिंच के आसपास हीं और इस्ट अर में दाले में मसाले के तयार किये थे यहां पर मैंने सारे मसाले डाल दी हैं इसमें थोड़ा सा बचा है तो पाने डाल के हम सारा यूज़ कर लेंगे यहां लगबग थोड़ा सा मैं हल्दी पाउडर रियूस करूंगी जाधा नहीं तो कलर इसका पीला पीला हो जाएगा जो अच्छा नहीं लगेगा तो लगबग एक से पीड़ पीछ के आधने इसमें फ्यादी पाउडर डाला है पाउडर 1 टीजपून धनिया पाउडर और यह एक हरी मिर्च है इसको मैंने लंबा काटकर डाल दिया अगर आप ज्यादा तीके ना परसिंग करते हैं तो ज्यादा डाल सकते हैं अब इसे अच्छे से मिर्च करके सबसे बिना जब सक मसाले से तेल अलग ना होजा इसे में डेल चुखने से ऐसे में पड़ने मटर को बूल लोंगी मटर तो मोटर सॉख्त ही हो चुका है दे सकते हैं यह बट इसमें मसाले के साथ मूंट न लोगी यह अच्छे से सॉख्त हो जाया ओहारा है इसका मैंनी पानी ड्रेंग कर लिया मटर को अच्छे से मीश करके इसके साथ ही अने से पका लेंगे अधी भी डाल देते हैं अब इसे में ढखकर तेल छोड़ने तक अच्छे से पहले प्राइ कर लेंगे अमस्में इसको जलाके पहले से चार मिनाट तक अच्छे से डीच बीच में चलाकर पका लेंगे पहले चार चार पांच मिनट हो खुके हैं तो हमारा मसाला भी भूंकर आठे से रेडी हो चुका है अब देख सकते हैं मेति तो कितनी कॉंट्रीटी थी पक्तर कितना होके है आपको तेल सेप्रेट होते वे जिखनी रहोगा कि मैंने मेति मत्र से बढला था इसके उसके कुछ पता नहीं चल रहा बढ़ हमारा मसाला अच अच्छी से उबालना है उसे फिर्टे रहे आप देख रहे हैं मलाई डालते समय ही कैसे इसमें अलग से क्रीमी सब टेक्स्चर आ गया है सब्ची का अगर इसका फ्लेम थोड़ा सा बढ़ा कर इसे में कंटीनिसली पढ़े चला रहे हैं अगर आप कंटीनिसली चलाएंगे अब देख रहे हैं अब देख रहे हैं अगर आपको ऐसा थीक चाहिए तो पैनी आड़ करूंगी तो इसमें हम लगबग एक ग्लस पानी में डाल रहे हूं आप अपने इच्छा नुसरा कम ज़्यादा कर सकते हैं इसमें हल्का सा ग्रेवी चाहिए रहता है मुझे अच्छा लगता है मेरे हजबन को भी तो तो चाहिए तो ठीक भी खा सकते हैं तो इसमें थोड़ा सा पानी और रायट करेंगे तो आप देख रहे हैं इसको खाड़ा रख रहे हूं इसको एक से दो मिल्ट और नमक तो यहां पर मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल रहे हूं और हाफ टी स्पून गरम मसाला अब इसे एक बार मिक्स कर देंगे तहले थाइण अब इसे अमें डहरे कर दो और दो मिनट तक आप पका लिघाएं ताकि जो गरम मसाला है वो तक जो सब्ची में अच्छे से अपना फ्रेवर फ्रेवर चोड़ दे तसे में कवर कर देती हूं और एक से दो मिनिट तक पकालेंगे इसको तीम से मिनेत हो चुका है हम मेथी मटर मलाई बनकर तयार है तो यहां पर मेथी मटर मलाई बनकर तयार है आप रोटी पर अठे जिसे भी चाओ खाईए अपनों को भी चलाईए और आमको मुशे शेयर कीजिए नमस्कार